इनके पास जाकर पहले रामचंद्र जी, शंकर भगवान, माता रानी, कृष्ण भगवान, इनके बारे में पहले पुस्तक शुरू करवा दीजिए, पूरे देश को भी पढ़ने दीजिए भारत के इतिहास के बारे में, तब आके बात करेंगे। अपने मंदिरों को मार डाला है, कुछ ला है, इनके बारे में Congress को बहुत प्यार होने लगी है, तो इनको इनके तरफ ही तो बात करना चाहिए। अपने मंदिर में आके भी क्या फायदा? आते क्यों आप इस मंदिरों में? आते हो मंदिरों में और मंदिरों के बारे में ही बात करते हो। हमको हिंदुत्व नहीं चाहिए, हम हिंदू धर्म पसंद नहीं करते, हमको चिढ़ है हिंदू भगवानों से।
राहुल गांधी कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह आक्रमण कर रहे हैं संविधान पे, जिसे देश बर्दाश्त नहीं करेगा।
ये बात बोलते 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 सारा इलेक्शन ही निकल गया उनका। अभी और कितना इसको पकड़कर लटकना चाह रहे राहुल गांधी जी, जिसका सच्चाई नहीं है, जिस सच्चाई के बलबूते पे ही नहीं है ये स्टेटमेंट। भैया संविधान डेमोक्रेसी में ये है कि आप लोगों के प्रति सच लेके जाओ, लोगों से सही एक एकमात्र सीधा साधा लड़ाई लड़ो, यही है adult franchise and voting and democracy. आप तो गलत इंफॉर्मेशन लोगों के बीच में लेके जाकर अपना ही एक मुद्दा बनाने की कोशिश किए, जिसके लिए आप माध्यम एडिटिंग किया हुआ वीडियोस, मॉर्फिंग किया हुआ वीडियोस, पीछे से अलग एक आ, क्या बोलते हैं ना, एक वोकल देने की आपने कोशिश की है। आप तो हर वक्त गलत रास्ता पकड़ के निकलते हो।
लेकिन वो तो ये कह रहे हैं कि मोदी और ये लोग खतरा है संविधान के लिए, ये लोग
किस प्रकार की खतरा है? कोई खतरा नहीं है। मोदी जी और अमित भाई जी ये कि यही सोच, इनका सोच विचार ये की है किस प्रकार से हम इस देश के नवयुवा स्त्री, दलित और किसान का संरक्षण करें। उनका मुद्दा हर वक्त राज्यांग से, संविधान से उनका एक ही था बार बार कि इस देश के बलहीन वर्ग जैसे कि दलित का संरक्षण कैसा किया जाए। अगर जो उन्होंने स्वयं कॉन्स्टिट्यूशन को लेके आकर पार्लियामेंट में रखकर नमन कर कर आगे निकले हैं। अरे भैया सबसे पहले तो बात यह है, इसी राज्यांग में, इसी संविधान में अंबेडकर जी ने कभी मजहब के नाम पे रिजर्वेशन ही बात नहीं करे। आपने कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में देखा है जहां अंबेडकर जी ने कहीं लिखा क्या मुसलमान को आप माइनॉरिटीज को रिजर्वेशन दीजिए, कहीं लिखा क्या? नहीं ना। तो कौन से अंबेडकर जी के वाह वाह करते हुए ये लोग मजहब के नाम पर रिजर्वेशन देने के लिए बोल रहे थे? संविधान को इनको बदलना था, अंबेडकर जी के अगेंस्ट इनको जाना था, अंबेडकर जी के विरुद्ध में इनको जाना था। गए कब प्रधानमंत्री जी और अमित भाई ने? कभी गए नहीं है, संविधान के विरुद्ध में गए नहीं थे। ये वो लोग हैं अमित भाई जी और मोदी जी जो संविधान का नमन करते हैं, संविधान के हिसाब से, राज्यांग के हिसाब से देश को चलाना चाहते हैं। तो Congress था।
कह रहे हैं कि राम और कृष्ण को सिलेबस।
में पढ़ाया जाना चाहिए। इसका लेकर विरोध भी हो रहा है। कांग्रेस ये कह रही है कि सभी मजहब के लोगों को, मोहम्मद साहब को, उनको पढ़ा, सबको पढ़ाना चाहिए।
नहीं, इसीलिए कहती हूँ ना, ये जो इतने बड़े बड़े बातें करते Congress वाले, पहले जाकर मजहब के नाम से चलाने वाले इतने सारे देश है, यूरोपियन कंट्रीज है, वेस्टर्न कंट्रीज है, मिडिल ईस्ट है, इनके पास जाकर पहले रामचंद्र जी, शंकर भगवान, माता रानी, कृष्ण भगवान, इनके बारे में पहले पुस्तक शुरू करवा दीजिए, इनके लेसन्स लगवाने दीजिए, पूरे देश को भी पढ़ने दीजिए भारत के इतिहास के बारे में, तब आके बात करेंगे।
लेकिन आपने एक बयान में ये कहा है कि कांग्रेसियों को पहले मंदिर जाने से रोकना चाहिए, सनातन मंदिर जाने से क्यों, क्या वजह, क्यों क्यों कह रही हैं आप?
ये लोग बार बार अपने अयोध्या में गलत बात कहते रहते हैं, मुद्दे कहते रहते हैं। इनको ज़्यादातर विदेशों के बारे में जितनी प्यार है इनको, इनके आक्रमण के बारे में जितना इनको प्यार करना है, तो इनसे अगर विदेशी आक्रमण जो हमारे ऊपर भारत देश पे हुआ है, अपना इतिहास को इन लोग स्तंभित कर दिए हैं, अपने मंदिरों को मार डाला है, कुचला है, इनके बारे में Congress को बहुत प्यार होने लगी है, तो इनको इनके तरफ ही तो बात करना चाहिए। अपने मंदिर में आके भी क्या फायदा, ऐसे लोग क्यों आना चाहिए बताइए तो सही। क्या हमारा आस्था इतना ही है कि जो चाहे मन में बोलते रहते अपने मंदिरों के बारे में और बस सुनते रहे इनके बारे में, और इनको आते आने देते रहे।
तो मंदिर में आने से रोकेंगे क्या? मंदिर में आने से रोकेंगे?
हम यही कह रहे हैं उन लोगों की, अरे आते क्यों आप इस मंदिरों में, आते हो मंदिरों में और मंदिरों के बारे में ही बात करते हो। तो मैं प्रजा से कह रही हूँ कि ऐसा कौन से राजनीति है कि भगवान को भी राजनीति में बना दे रहे हो कि जब चाहिए मंदिरों के बारे में गलत बात करते हो, शंकर भगवान इनके बारे में, कृष्ण भगवान, राम राम भगवान के बारे में पुस्तक में आने नहीं देते हो। ये तो भारत देश है, भारत का इतिहास ही हिंदू धर्म है, आप इसके बारे में रोक टोक करना चाहते हो। तो अब जब इतना कहते हो आप, फिर मंदिरों में जाते क्यों हो? तो एक तो मुद्दा रखो ना अपने पास, एक सोच विचार रखो अपने पास कि भाई हमको हिंदुत्व नहीं चाहिए, हम हिंदू धर्म पसंद नहीं करते, Congress वाले बोलने दीजिए, हमको चिढ़ है हिंदू भगवानों से। एक तो मुद्दा रखो अपने सामने। ये भी कहते हो, वो भी कहते हो, यहाँ पे भी जाते हो, वहाँ पे भी जाते हो, लेकिन ये हिंदू धर्म के बारे में गलत बात करते हो, फिर आप हिंदू भगवानों के पास जाना चाहते हो। ऐसा कैसा प्रजा को आप धोखा देते रहोगे?